प्याज की निर्यात बंदी से किसान और ट्रेडर दोनों परेशान नजर आ रहे हैं, लेकिन पौने दो महीने बाद भी केंद्र सरकार ने यह फैसला वापस नहीं लिया है। ऐसे में महाराष्ट्र के बाद अब प्याज उत्पादक गुजरात से भी export बैन के खिलाफ आवाज उठने लगी है। गुजरात के भावनगर की महुआ एपीएमसी ने केंद्र सरकार को पत्र लिखकर export बैन का फैसला वापस लेने की मांग की है। एपीएमसी के अध्यक्ष ने वाणिज्य मंत्री को लिखे पत्र में इस फैसले से हो रही परेशानी का जिक्र किया है। मंडी प्रबंधन ने किसानों के हित में इसे जल्द से जल्द वापस लेने की मांग की है। उधर महाराष्ट्र में इसे लेकर अब किसानों का सब्र जवाब देने लगा है और वो अब मंडियों में प्याज की नीलामी बंद करवाने पहुंचने लगे हैं। Agricultural produce market committee Bhavnagar के अध्यक्ष घनश्याम भाई पटेल ने वाणिज्य मंत्री पीयूष गोयल को लिखे पत्र में कहा है कि जय किसान के साथ यह कहना चाहता हूं कि केंद्र सरकार के प्याज निर्यात पर प्रतिबंध लगाने से कीमतें अब पहले की तुलना में सिर्फ 25 परसेंट रह गई हैं। export बैन होने की वजह से आवक बढ़ गई है, जिससे किसानों को कम दाम मिल रहा है। पटेल ने आवक का उदाहरण देते हुए वाणिज्य मंत्री को भेजे पत्र में लिखा है कि 28 जनवरी को महुआ एपीएमसी में एक ही दिन में प्याज के चार लाख बैग प्राप्त हुए हैं, जिससे कीमत काफी घट गई है। उन्होंने कहा कि पिछले सीजन में किसानों ने घाटा उठाकर प्याज बेचा था, आज फिर घाटा उठाने की नौबत आ गई है। प्याज उगाने वाले किसानों को नुकसान से बचाने के लिए तत्काल प्रभाव से निर्यात पर प्रतिबंध हटाया जाए। पटेल ने कहा कि किसान अपने परिवार के भरण पोषण के लिए प्याज उगाते हैं, न केवल लोगों को सस्ते में खिलाने के लिए, बल्कि वास्तविकता को ध्यान में रखते हुए कृपया किसानों की पीड़ा को दूर करें। export बैन के फैसले से किसानों का प्याज का पूरा एक सीजन बर्बाद हो गया है। आमतौर पर दिसंबर के महीने से खरीफ सीजन का प्याज खेत से निकलना शुरू होता है। उसी वक्त सरकार ने export पर बैन लगा दिया, जिससे अच्छी कमाई करने के उनके मंसूबों पर पानी फिर गया। केंद्र सरकार ने 7 दिसंबर की देर रात प्याज export पर पूरी तरह से बैन लगा दिया था। तब से इस फैसले का लगातार विरोध हो रहा है, लेकिन सरकार ने उसे वापस नहीं लिया। इससे किसानों का लाखों रुपए का नुकसान हो चुका है, क्योंकि उनका पूरा सीजन बर्बाद हो गया है। जब किसानों के पास रबी सीजन का प्याज था, तब सरकार में 40 परसेंट export ड्यूटी लगाई हुई थी। Bureau report, Market Times TV.